इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Miptaz 4.5 grams injection is a combination of two antibiotics. इसका इस्तेमाल विभिन्न प्रकार के बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण का इलाज करने के लिए किया जाता है। यह सूक्ष्मजीवों को मारकर संक्रमण से लड़ता है। Miptaz 4.5 grams injection is generally administered by a healthcare professional and should not be self-administered. आपकी बीमारी की गंभीरता के आधार पर आपका डॉक्टर सटीक Dose और स्केड्यूल बताएगा, जिसके अनुसार यह इंजेक्शन दिया जाना है। इसका इस्तेमाल सख्त रूप से डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के अनुसार करने की सलाह दी जाती है। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, डायरिया यानी कि दस्त और रैश शामिल हैं। इसके अलावा इंजेक्शन लगाने की जगह पर कुछ रिएक्शन जैसे दर्द, सूजन या लालिमा जैसी समस्याएं हो सकती हैं। अगर इनमें से कोई भी साइड इफ़ेक्ट समय के साथ ठीक नहीं होता है और लंबे समय तक बना रहता है तो आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। दवा का उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक्स के लिए एलर्जी है या किडनी या लिवर की समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपका डॉक्टर आपकी Dose को बदल सकता है या कोई अन्य दवा आपको दे सकता है। डॉक्टर की देखरेख में यह दवा गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान सुरक्षित मानी जाती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।